हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है राहुल सिंह और आजकल जो है WhatsApp पे विदेशी नंबर से बहुत सारे call आ रहे हैं और फ्रॉड का लोग शिकार हो रहे हैं। ये लेटेस्ट स्कैम करने का नया तरीका है। दो स्कैम की स्टोरी मैं बता रहा हूँ। और अगर आप WhatsApp यूज़र हैं, अगर विदेश से एक कोई नंबर से call आता है तो प्लीज़ उसको बिल्कुल ना उठाएं, क्योंकि उठाते ही आपके पैरों तले ज़मीन खिसक जाएगी, आपको समझ में भी नहीं आएगा कि आपके साथ में हुआ क्या। तो स्टोरी इतनी भयंकर है कि WhatsApp पे जो फ्रॉड हो रहे हैं वो किस लेवल तक हो रहे हैं आप सोच भी नहीं सकते हैं। पहला स्टोरी है एक बिजनेसमैन का। दिल्ली में एक बिजनेसमैन है और उसका बेटा यूएस में रहता है। अब उस बिजनेसमैन पे call आता है और call में <laughs> बोलता है, हेलो सर, आप ये बोल रहे हैं, आपका बेटा एक यूएसए में है, उसका नाम ये है और उससे जो है ना एक एक्सीडेंट हो गया है और जिस बंदे का एक्सीडेंट हुआ है वो आईसीयू में भर्ती है। मैं सीबीआई का एक ऑफिसर बोल रहा हूँ, अभी जो है <clears throat> बहुत रेयर कंडीशन है, वो लड़का मर भी सकता है, तो अब आप बताइए हम क्या करें। तो भाई बंदा तो होपलेस हो जाएगा ना कि उसके बेटे से एक एक्सीडेंट हो गया है, वो भी यूएसए में, तो बहुत बड़ी बात है ये तो। तो अब वो, अब इंडियन लोग तो बोलते हैं अरे सर देख लो ना, ले दे के काम हो जाए तो। तो वो बंदा बोलता है ठीक है सर, अभी हमने जो मतलब नॉर्मल एफआईआर लिखी है, ऑनलाइन नहीं डाली है, तो अगर आप बोलते हैं तो मैं रोक देता हूँ, अभी तक वैसे इसकी जानकारी नहीं है, यहीं पर रफा दफा कर देंगे केस को, तो आप एक काम करो, इसके लिए पाँच हज़ार डॉलर मेरे इस अकाउंट में डाल दो। तो अब बंदे से वो बात भी कराते कि लो आपका लड़का यहीं पे बैठा, बात कर लो। अब लड़का जो है रोवे ही रोवे, कोई बात ही नहीं करे कि पिताजी मुझे बचा लो, मैं यहाँ पे हूँ और मेरे से गलती से एक्सीडेंट हो गया, मेरी गलती नहीं थी, ऐसा नहीं था वैसा नहीं था। तो अब उसको भी यकीन आ गया। लेकिन इस चीज़ में ये केस कहाँ पे पकड़ा गया कि जब बिजनेसमैन पूरा सर्टिफाइड हो गया, कंफर्म हो गया सब कुछ, तो वो पैसे डालने के लिए, अब पैसे तो उसकी जेब में है नहीं, तो वो अपने घर गया, घर पे अपनी बीवी से बोला कि मुझे जो है चार लाख रुपए दे दे, ज़रूरत है थोड़ा। कि क्या ज़रूरत है? बीवी ने पूछा ऐसे तो कभी ज़रूरत पड़ी नहीं, अचानक से इतनी बड़ी रकम की ज़रूरत कैसे पड़ गई, सुबह तो सही गए थे। तो फिर उन्होंने बताया कि ऐसे ऐसे एक्सीडेंट हो गया है यूएस में, तो वहाँ पे ज़रूरत पड़ रही है। तो बोले अच्छा। तो <laughs> उसकी बीवी ने call लगाया अपने बेटे पे, बेटे से बात करी, बेटा बोला मम्मी मैं तो ठीक हूँ, कोई एक्सीडेंट नहीं हुआ, क्या हुआ? कि तेरे पापा को ऐसे ऐसे call आया। तो उसने फिर उनको समझाया कि मम्मी ये फ्रॉड है जो आजकल बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो प्लीज़ पैसे वैसे किसी को ट्रांसफ़र मत करना। तो फिर पापा से बात करी, फिर पापा को समझाया, तब जाके मामला मतलब दिल को तसल्ली पहुंची उस बिजनेसमैन को। अब दूसरे जो फ्रॉड हो रहे हैं वो हो रहे हैं सरकारी अफसरों या सरकारी नौकरों को टारगेट किया जा रहा है। उसमें टारगेट किया जा रहा है, मान के चलो एक फ़ौजी है, फ़ौजी को अचानक से WhatsApp पे call आता है और call आके डायरेक्ट बोला जाता है हेलो मैं हाई कमांड से बोल रहा हूँ और ऐसे ऐसे तुमने बहुत मिस्टेक करी है, तुमको सस्पेंड किया जाता है।
अब भाई पैरों तले ज़मीन खिसक जाएगी भाई, उसकी नौकरी चली गई फ़ोन पे ही। <laughs> अब बंदा फिर वो इतना मतलब ऐसे रास्ते भी बताता है तो मतलब सर क्या कर सकते हैं हमारा ऐसे सस्पेंड, डायरेक्ट आप सस्पेंड कर रहे हो, कोई नोटिस नहीं भेजा, कुछ नहीं भेजा। वो बोलते हैं कि सर हम बस एक दो दिन में मतलब नोटिस निकाल रहे हैं ना यहाँ पे, तो अभी आपको पहुँच जाएगा, एक दो दिन में आपको कोरियर हो जाएगा, आप उसकी टेंशन ना लें कि सर मतलब ऐसा कुछ नहीं हो सकता। देखो आप अगर चाहते हो कि मतलब ऐसे आपको सस्पेंड ना किया जाए तो आप एक काम करो, हमको जो दो लाख रुपए ट्रांसफ़र कर दो और मैं जो आपका इस फाइल में से नाम काट देता हूँ। अब बंदा नौकरी बचाने के लिए तो कुछ भी करेगा, दो लाख रुपए तुरंत ही उस नंबर पर ट्रांसफ़र कर देगा। तो मेन रीज़न ये है कि आपको फ़ोन ही नहीं उठाना है। और आपको एक बात और बता दूं, ये जो विदेशी नंबर से WhatsApp कॉल आते हैं ना, एक्चुअली वो विदेशी नंबर फेक होता है, वो विदेश से कॉल नहीं होता, वो इंडिया से ही कॉल होता है, कोई हमारे आजू बाजू से ही कॉल कर रहा होता है। और ये सुविधा इंस्टाग्राम मतलब WhatsApp पे जो है अच्छी मिल चुकी है कि लोगों को ऐसा कॉल करना है तो नंबर नहीं जाएगा, वो एक्चुअली एक नाम लिखने का तरीका होता है जो सामने वाले को जाता है और ओरिजिनल नंबर नहीं जाता है उस पर। तो WhatsApp से प्लीज़ हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि अननोन नंबर पे अगर कॉल आ रही है WhatsApp पे, आपको अटेंड नहीं करना है, क्योंकि अटेंड करते ही आप समझ ही नहीं पाओगे कि आपका कितना बड़ा कटने वाला है, क्योंकि उनके पास में आपकी इतनी सारी डिटेलें होती हैं जो आप सच मानने पे मजबूर कर देंगी। देखो हमारे इंडिया में हर घर में कोई ना कोई तो नौकरी करता ही है, उसकी मरने की खबर, एक्सीडेंट की खबर, फिरौती, मतलब बहुत सारी ऐसी न्यूज़ें बना देते हैं वो लोग कि घर के लोग जो ना तुरंत ही हौफलिस हो जाते हैं। अब कंफर्म करने के क्या क्या करेंगे, कंफर्म करने के लिए उस लड़के पर फ़ोन करेंगे। अब मान के चलो उस टाइम पे अगर उस लड़के का नंबर स्विच ऑफ जाए तो कैसे होगा, फिर तो वो यकीन ही करेंगे ना, तुरंत पैसे भेज देंगे। तो मेन चीज़ ये है कि फ़ोन उठाना ही गलत है, क्योंकि आप समझ ही नहीं पाओगे कि इतना सही है और कितना गलत है। और वो इतने ट्रेंड लोग हैं जो बात करते हैं, मतलब आपका फैमिली का बैकग्राउंड, नाम, कहाँ जॉब करता है, किस लेवल पे, सारी जानकारी है। अब इसका एक चीज़ और बता दूं, सबसे ज़्यादा सतर्क उन लोगों को रहने की ज़रूरत है जिनका कोई छोटा-मोटा बिजनेस है, जिनका लोकेशन पे बिजनेस और नाम और नंबर उनका इंटरनेट पे फैला हुआ है, ऐसे लोग ज़्यादा शिकार हो रहे हैं। तो प्लीज़ ध्यान रखना। तो ये छोटी सी news थी जो मैंने आपके लिए बनाई। Thank you so much.